Hi friends, मैं parvinderkhari। फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम प्राग चेस फेस्टिवल की है। वंस अगेन रॉबिन फ्राउ Praggnanandhaa, यहाँ सेकंड राउंड में उनका मुकाबला Parham Maghsoodloo से था। फ्रेंड्स, डायरेक्टली शुरू करता हूँ इस गेम को डी फोर के साथ। यहाँ Parham ने शुरू किया, देन नाइट एफ सिक्स से रिप्लाई यहाँ Praggnanandhaa का आया, बिशप गया फोर स्क्वायर पर, D five, then E three, queens gambit जैसी है क्या? नहीं, अभी तक तो नहीं है। बिशप आया फाइव स्क्वायर पर, देन हुआ सी फोर, अब हो चुकी है E six, queen gambit decline, लेकिन बिशप आ चुका है फिलहाल बाहर, तो इसे डिफरेंस मान सकते हैं। क्वीन बी थ्री का मूव यहाँ पहले White का आया और ऑब्वियस है मुझे नहीं लगता किसी भी तरह से इस बी सेवन पॉन के लिए Parham जाने वाले हैं। Knight at B goes to D seven, शायद इसीलिए यहाँ पर पहले Praggnanandhaa ने किया। Knight C three, D takes C four, bishop आया, नाइट आया बी सिक्स स्क्वायर पर, तो बिशप अपना वापस चला गया ई टू स्क्वायर पर। A five, A three, C six, then हुआ बिशप जी फाइव। और फ्रेंड्स ये डिस्टर्बेंस की तैयारी है, यहाँ पर देख सकते हैं आपका टैक्टिकल फॉर्मेशन लग सकती है, तो ब्लैक कोई दिक्कत नहीं है, bishop E seven, everything is sorted out. F three, friends F three मेरे ख्याल से Parham यहाँ कैसल करने के बारे में नहीं सोच सकते थे, नाइट को बाहर निकाल करके। ए फोर हुआ, क्वीन पर अटैक बना, क्वीन वापस आई अपने ओरिजिनल स्क्वायर डी वन पर। Knight at F goes to D seven, bishop action asking है, Parham ने की है, bishop takes E seven, queen takes E seven, then हुआ ई फोर, बिशप पर अटैक, वो पहुंच गया जी फाइव स्क्वायर पर, देन हुआ नाइट एच फाइव, और लगता दिखने में कुछ ऐसा ही है, लेकिन इसके बाद यहाँ दोनों साइड्स का कैसल आया। एफ सिक्स हुआ तो F four, E five connection centre में अब करने ही होंगे, D takes E five, F takes E five, then हुआ एफ फाइव, बिशप पर अटैक, गया वापस एफ सेवन स्क्वायर पर। मेरे ख्याल से एक अच्छी खासा यहाँ मैं कह सकता हूँ कि गेम फॉर्मेशन शुरू हो चुका है। वेल, क्वीन गई ई वन स्क्वायर पर और यहाँ से ये क्वीन बिल्कुल आएगी और कोई टारगेट मुझे लगता भी नहीं है इस क्वीन के लिए। नाइट सी फाइव, देन हुआ क्वीन जी थ्री, बिशप आया सी फोर स्क्वायर पर, बिशप एक्शन आस्किंग है, लेकिन Parham ने ना बिशप एक्शंस नहीं किए, यहाँ अपने रुक को लिया ई वन स्क्वायर पर। Rook at goes to D eight, Praggnanandhaa भी अपने अटैक या फॉर्मेशन जो भी आप कह सकते हैं उसे लगाने की तैयारियां यहाँ कर चुके हैं। Knight F two from white side, then हुआ bishop takes E two, rook takes E two, then हुआ नाइट सी फोर। और फ्रेंड्स Praggnanandhaa का अगर देखा जाए तो नाइट वाकई में बहुत डेंजरस है। फिलहाल सेंटर के पॉइंट पे ज़्यादा इश्यूज है नहीं, लेकिन नाइट जी फोर पहले यहाँ White का मूव आया और अगले मूव में चेक बिल्कुल दिख रही है, लेकिन उससे ज़्यादा मुझे लगता नहीं बहुत ज़्यादा है कुछ है। लेकिन Praggnanandhaa ने फिर भी उसके बावजूद यहाँ अपने किंग को एच एट स्क्वायर पर प्लेस कर लिया है। Rook F three, then rook D four, और प्रेशर बढ़ा ज़रूर है लेकिन फ़र्क कुछ पड़ेगा नहीं। एच थ्री, देन हुआ बी फाइव, एफ सिक्स, और फ्रेंड्स फाइनली एक ब्रेक थ्रू निकालने की कोशिश है यहाँ पॉन्स में, तो Praggnanandhaa को यहाँ करना ही पड़ा G takes F six. Friends, rook at F E goes to F six from black side, और प्रेशर में तो है यहाँ पर ये एफ सिक्स पॉन, तो नाइट डी सेवन से इसका डिफेंस हो ही सकता था। नाइट एच सिक्स, और यहाँ से फ्रेंड्स अगले मूव में क्या थ्रेट है? अब मुझे वाकई में लग रहा है कि Praggnanandhaa थोड़ी प्रॉब्लम में तो है। नाइट डी टू की ऑप्शन को पहले यहाँ पर चुना गया। फ्रेंड्स ये थोड़ा सा मुझे कंसर्निंग लग रहा है। जरा मैं एक मूव पहले की बात करूं फॉर Praggnanandhaa, अगर क्वीन सी फाइव हो जाती है तो बेहतर ऑप्शन होती है। आप यहाँ देखिए कि किस तरह का प्रेशर बनता है। मैं प्रेशर की बात कर रहा हूँ, गेम का रिजल्ट पता नहीं क्या होगा, वो बात की बात है। क्वीन जी फोर अगर वगैरह जो भी मूव यहाँ पर White चलेगा तो उसके बाद रुक डी टू के ऑप्शन को अपनाया जा सकता था Praggnanandhaa के द्वारा। लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा कि Praggnanandhaa को आज की डेट में हम लोग सजेस्ट कर सकते हैं कि आप ये मूव चले या ये मूव ना चले। खैर, यहाँ पर खेला गया knight D two for black side. यहाँ Praggnanandhaa ने पहले रुख पर अटैक बनाया है। रुक ठीक है, प्रेशर में तो लग रहा है, आप पहले इसको नहीं करेंगे, आप पहले रुक को ही बचाएंगे। रुक गया ई थ्री स्क्वायर पर, then हुआ क्वीन ई सिक्स। चलिए क्वीन तो गई है बच। अब क्या करें? अब जैसे मैंने कहा कि नाइट एफ फाइव अभी भी बुरी ऑप्शन तो बिल्कुल भी नहीं है। रुक पर अटैक होता, रुक को हटाना ही पड़ता, लेकिन क्वीन यहाँ एच फोर स्क्वायर पर पहले Parham ने ली, नाइट सी फाइव, then रुक आया एफ फाइव स्क्वायर पर। थोड़ा सा सरप्राइज तो है इसमें। वेल बी फोर हुआ, A takes B four. Friends Praggnanandhaa ने भी यहाँ एक ब्रेक थ्रू या डिफेंसिव ब्रेक थ्रू मैं कहूँगा निकालने की कोशिश की है। रुक टेक्स बी फोर होने के बाद यहाँ पॉन पर तो अटैक बना है, लेकिन यहाँ मैं मानता हूं कि प्रॉब्लम्स है ब्लैक की गेम में। वो क्या है? जी फाइल का ओपन होना, रुक वो भी दोनों क्वीन और नाइट, चार पीसेस उसी साइड पर अटैक लगाने के लिए तैयार है जहां पर किंग रखा हुआ है। क्वीन जी फोर स्क्वायर पर पहले Parham ने ली, तो यहाँ Praggnanandhaa ने अपने रुक को लिया बी एट स्क्वायर पर, और जो प्रेशर बनने वाला है उसको डिफेंसिव करने की कोशिश की। रुक जी थ्री, और मुझे नहीं लगता इमीडिएटली कोई अभी जी एट स्क्वायर पर थ्रेट यहाँ पर है। क्वीन डी सेवन के ऑप्शन को पहले यहाँ पर चुना गया। फ्रेंड्स ये ऑप्शन क्या है? क्या Praggnanandhaa यहाँ मौका मिलते ही क्वीन एक्सचेंज के लिए जाएंगे? शायद इसीलिए क्वीन को डी सेवन स्क्वायर पर रखा गया। किंग एच वन और किंग एच वन, ठीक है, ये चेक थी तो खतरनाक किंग को मूव किया गया है। और फ्रेंड्स यहाँ इस पॉइंट पर Praggnanandhaa से सॉरी एक गलती मैं मानता हूँ ही, वो यहाँ अपने नाइट को सी फोर स्क्वायर पर लेकर जा सकते, लेकिन इसे मैं गलती नहीं कहूँगा, पर हाँ ब्लैक यहाँ थोड़ा सा गेम को होल्ड कर सकता था। लेकिन नाइट के ई सिक्स स्क्वायर पर जाने के बाद प्रॉब्लम्स बढ़ी हैं। क्यों प्रॉब्लम्स बढ़ी हैं? जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा था कि क्वीन एक्सचेंज का मौका था जो यहाँ से जा जा चुका है। तो इसी बात को देखते हुए Parham को बिलीव इट और नॉट, ये लास्ट मूव था उनका, रुक टेक्स एफ सिक्स यहाँ लगाने का मौका मिला और यहाँ इस मूव के बाद Praggnanandhaa को रिजाइन करना पड़ गया। फ्रेंड्स, रेजिग्नेशन का देखिए रीजन देखिए आप। सबसे पहले तो यहाँ कंसर्न इस नाइट पर है जो डबल अटैक के साथ आ रहा है, पहली बात। दूसरी बात, रुक से रुक नहीं लिया जा सकता, पहले मैं इसी को एक्सप्लेन कर दूँ। रुक टेक्स एफ सिक्स नहीं हो सकता, अदरवाइज क्वीन जी एट चेक, आप रुक से क्वीन लीजिए, दूसरा रुक आके बैठ जाएगा और वो चेकमेट कर चुका होगा। तो क्या करें यहाँ पर, मान लेते हैं कि यहाँ पर ब्लैक अगर नाइट को बचाने की कोशिश भी करे तो उसके बाद गेम चेकमेट तक कैसे पहुंचेगी, rook takes F eight check, rook takes F eight, queen G eight check, rook takes G eight, rook takes G eight check और वो मेट होगी। अब सवाल लास्ट में गेम में यही आता है कि ब्लैक यहाँ चेकमेट बचे या फिर इस नाइट को। वेल फ्रेंड्स, बहुत अच्छी गेम थी। Praggnanandhaa ने पहली गेम विंसेंट काइमर के साथ इस टूर्नामेंट में बहुत अच्छी जीती। Parham Maghsoodloo से बहुत टफ फाइट थी जो Maghsoodloo की तरफ ये गेम मुड़ गई। तो अभी टूर्नामेंट के दूसरा ही राउंड हुआ है, काफ़ी कुछ टूर्नामेंट में बचा भी हुआ है। फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को ये टूर्नामेंट काफ़ी एंजॉय करोगे। मैं लाता रहूँगा इस टूर्नामेंट की बाकी गेम्स भी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स, सजेशंस का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.